झारखंड के पारा शिक्षकों की धैर्य की सीमा अब धीरे धीरे समाप्त होने लगी है। एक बार फिर से झारखंड के तमाम पारा शिक्षक गोलबंद होना शुरू कर दिया है। नेताओं के आश्वासन की घूटी अब इन्हें अच्छा नहीं लग रहा है। ये अब सरकार से न्याय करने के लिए एक बार पुनः रोड पर उतरने की तैयारी करने लगे हैं। नेताओं ने ये स्पष्ट कर दिया है कि अब झारखंड के पारा शिक्षकों की स्थिति बिल्कुल ठीक नहीं रह रही है। सरकार ने अनेकों प्रकार की वादाएँ की थी। उन्होंने कहा था, सरकार बनी तो एक साल में पाँच लाख नौकरी, नहीं तो राजनीति से संन्यास ले ले लिया जाएगा। इस प्रकार की बहाने झारखंड के सरकार के पास अभी मिलते चली गई और मिल गया इनको कोविड का एक नया बहाना कि हमने कोविड से संघर्ष किया, जिसके कारण सरकार के युवाओं को नौकरी दे पाना मुश्किल है। इधर पारा शिक्षक भी पुनः एक बार आंदोलन की स्थिति में आ गए हैं और हड़ताल के मूड में भी दिखाई देने लगे हैं। पारा शिक्षकों के कई जगहों से ऐसी उम्मीदें दिखाई देने लगी है कि वो पुनः एक बार हड़ताल की घोषणा करने के चक्कर में लगे हों। हालाँकि अभी तक झारखंड पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों ने इस प्रकार की कोई संभावनाएँ व्यक्त नहीं की है। हड़ताल करना कहाँ तक उचित होगा और कहाँ तक उचित नहीं होगा, वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए हड़ताल क्या करना सही है या गलत है, इन तमाम बिंदुओं पर अभी हम एक एक कर बारी बारी से चर्चा करेंगे और स्पष्ट इसमें बताएँगे कि क्या झारखंड के पारा शिक्षकों को क्या करना चाहिए। जीत के बाद हेमंत सरकार की ये तस्वीरें थी। उन्होंने जैसे ही शपथ लिया था और जैसे ही उन्हें उन्होंने अपनी जीत की खुशी दी थी, तमाम झारखंड के एक एक पारा शिक्षकों में एक अजब ढंग के कौतूहल उत्पन्न हुआ था। सभी पारा शिक्षक ऐसा महसूस कर रहे थे कि अब हमारी सरकार बन गई है, हमने झारखंड से रघुवर सरकार को हटा दिया है, ये हमारी सरकार है और निश्चित तौर पर हमारी बातें बातें सुनेगी, अब हमें किसी भी प्रकार के संकट दूर नहीं होंगे। हालाँकि जैसे ही सरकार की जीत हुई थी, तुरंत ऐसी बातें सुनने को मिली थी कि इन्होंने जितने भी पारा शिक्षकों के मानदेय लंबित थे, वो मानदेय तुरंत देने के लिए तत्काल अधिकारियों को निर्देश भी दिया था। उस समय पारा शिक्षकों में एक अजब का कौतूहल जगा था। उन्हें ऐसा विश्वास हुआ था कि अब हमें किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। हमने बहुत लंबे समय तक सड़कों पर अपने छोटे छोटे बहनों के साथ, अपनी बड़ी बहनों के साथ सड़कों पर उतरकर कितने माताओं बहनों की आहुति दे दी है। अब हमें ये संकट नहीं देखने होंगे। परता परंतु झारखंड के पारा शिक्षकों का दुर्भाग्य कहें कि ये कभी भी इन्हें अमन चैन और सुकून नाम की चीज़ें इनकी तकदीर में लिखी ही नहीं गई है। संकट इनसे झेलना, संकटों का सामना करना इनका एक अलग का स्वरूप बन गया है, एक छवि बन गई है। संघर्ष ही इनका जीवन है। इस पर जो एक लोकोक्ति है कि संघर्ष ही जीवन है, झारखंड के पारा शिक्षकों पर ये बिल्कुल सटीक और फिट बैठता है। पारा शिक्षक वर्तमान समय में कठिन परिस्थितियाँ से जूझ रहे हैं और झारखंड की सरकार सुनने को भी बिल्कुल तैयार नहीं है। पुनः धीरे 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 एक बार पारा शिक्षक, ऐसा उम्मीद किया जा रहा है कि झारखंड के पारा शिक्षक निश्चित तौर पर एक बार बहुत बड़ा आंदोलन की घोषणा करेंगे। पंद्रह नवंबर को सरकार ने तो धोखा दे ही दिया, उनके मुख से किसी भी प्रकार की दो शब्द पारा शिक्षक सुनने के लिए तरसते रह गए। अब 29 तारीख की जो बातें हैं वो कहाँ तक उचित है, ये बहुत ही कठिन समस्या है। इसी को देखते हुए पारा शिक्षकों में हड़ताल की सुगबुगाहट फिर से एक बार नया स्वरूप लेते चला आ रहा है। पर हड़ताल की स्थितियाँ क्या होगी, क्या उचित होगा? अभी के वर्तमान समय में आधे से अधिक विद्यालय बंद हैं, कक्षा पाँचवीं से नीचे के स्तर के सभी विद्यालय बंद हैं, तो क्या पारा शिक्षकों पर के पारा शिक्षकों के द्वारा जो हड़ताल की घोषणा अगर की जाती है तो वैसी स्थिति में सरकार की क्या रुखें होगी, सरकार क्या इनकी मांगों को मानेगी? इस प्रकार के तमाम बिंदुएँ यहाँ देखने को मिलेगी। अभी आपको मैं एक एक कर सभी बातें समझाने का प्रयास करूँगा इस छोटे से वीडियो के माध्यम से। स्थापना दिवस पर पारा शिक्षकों के लिए मुख्यमंत्री ने बिल्कुल जबान नहीं खोली। इन्होंने कभी एक शब्द भी नहीं कहा कि पारा शिक्षक हमारे अपने हैं, उनके दुख दर्द हमारा है, मैं उनकी समस्याओं का समाधान हर हाल में करूँगा। समस्या बहुत गहरा है, विकट परिस्थितियों से झारखंड के पारा शिक्षक जूझ रहे हैं। कोविड का बहाना लेकर ये सरकार पारा शिक्षकों से दो बातें करने के लिए भी तैयार नहीं है। मुख्यमंत्री ने तो कभी नहीं ये बातें कही कि अब हम पारा शिक्षकों की बातों को नहीं मानेंगे या मानेंगे। बहुत ही मुश्किल की घड़ी है। इन्होंने कहा था झूठे वादे नहीं रोजगार देंगे, और रोजगार नहीं तो रोजगारी भत्ता देंगे।
इनकी ये वादा बहुत ही मुश्किल सामने खड़ा कर रही है। इस प्रकार की बातों से मंत्री और अधिकारी स्पष्ट कर दे रहे हैं कि झारखंड के मंत्रालय जो चल रहे हैं, वो कहीं ना कहीं झूठे वादे पर टिके हुए हैं। बेरोजगारों के साथ धोखा, अनुबंध कर्मियों के साथ धोखा, पारा शिक्षक जो लगातार आंदोलनरत रहे हैं, उनके साथ तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख, उसके बाद बैठक और अंतिम में सिर्फ झूठा वादा। इस प्रकार की बातें बहुत मुश्किल की घड़ी है। बेरोजगारी भत्ता देने की बातें दूर, इन्होंने तो बेरोजगारों के बारे में एक शब्द बोलने को भी तैयार नहीं। अनुबंध कर्मियों की छवि दिन प्रतिदिन खराब करने वाले ये अधिकारी हैं। आपने देखा होगा पिछले दो चार दिनों में ऐसी खबरें छापी गई कि ऐसा महसूस हुआ कि लगा कि अब पारा शिक्षकों को सारे तोहफे मिल गए, पर परिस्थितियाँ ऐसी नज़र आई कि इनके लिए जुबान पर एक लफ्ज़ भी देखने को नहीं मिले। तरसते रह गए झारखंड के पारा शिक्षक और पारा और बेरोजगारों के लिए मौन रह गए मुख्यमंत्री। अगर मैं रोजगार नहीं दूंगा तो बेरोजगारी भत्ता दूंगा, ऐसा कहने वाले सरकार आज एक लफ्ज बोलने के लिए भी तरह हम लोगों को तरसा रही है। आप ये दो तस्वीर देखें, आपको ये दोनों तस्वीरों में कुछ न कुछ समानताएं देखने को निश्चित तौर पर मिलेगी। अर्थात जीत के पहले इन्होंने जो वादे किए, वो वादे जीत के बाद शासन का स्वरूप कैसा हो गया जो देखने को आपको मिल रही है। दोनों की तस्वीरें स्पष्ट कह रही है कि मैं सिर्फ अपने लिए शासक बनता हूं, आप लोगों का शोषण करने के लिए मैं बनता हूं। आप लोग हमसे किसी भी प्रकार की उम्मीदें ना करें। इस प्रकार की बातें आपको इस तस्वीर में, दोनों तस्वीरों में देखने को मिलेगी। हालांकि आप याद करें, पिछले जो ये सरकार थी, ये सरकार में अफसरशाही बहुत कम थी, पर ये सरकार जो हेमंत सरकार की सरकार है, इसमें अफसरों की बढ़ चढ़ करके बोलती निकलने लगी है। अफसर खुद को मंत्री समझते हैं, वो मंत्री की बात तक मानने को तैयार नहीं होते हैं, पर यहाँ पर उनकी बोलती बंद हो जाती थी। पर जो भी हो, यहाँ ये दोनों की बोलती बंद हो या चालू हो, उससे झारखंड के युवाओं को, यहाँ तक पारा शिक्षकों को किसी भी प्रकार की कोई लाभ मिलने वाली नहीं है। झारखंड के पारा शिक्षक बहुत कठिन परिस्थितियों से गुजर रहे हैं।
ये कुछ तस्वीरें बयां करती है जब इन्हें आवश्यकता होती है आम पब्लिक से अपने पक्ष में मतदान करवाने की। उस समय इनके चेहरे पर स्पष्ट ये बातें कही जाती है कि मैं चुनाव जीत कर आऊँगा तो झारखंड की बेरोजगारी दूर करूँगा, तमाम पीड़ाओं को, कष्टों को हरण कर लूँगा। पर चुनाव जीतने के बाद ये स्पष्ट कर देते हैं, स्पष्ट ये बातें स्पष्ट हो जाती है कि नेता झूठ बोलते हैं। यह स्पष्ट बिल्कुल चरितार्थ हो जाता है और ये झारखंड के मुख्यमंत्री ने इसे चरितार्थ कर दिखाया है। झारखंड के नेताओं ने रोज दे रहे हैं तारीख पर तारीख। जब आप किसी भी प्रकार की मांग मानने जाएं तो आपको नहीं नहीं कहा जाता, आपको आश्वासन की घूटी पिला दी जाती है और आप जैसे ही वहाँ से बाहर होते हैं पुनः इन लोगों के मन में अलग तरह के विचार आ जाते हैं। इन्होंने साबित कर दिया कि नेता झूठ बोलते हैं और इसका ताज़ा उदाहरण झारखंड के पारा शिक्षकों के साथ है। पिछले एक साल से संघर्षरत पारा शिक्षकों ने कई दौर के बैठक किए, कई दौर के अधिकारियों और शिक्षा मंत्रियों के साथ बैठक हुई, पर सिर्फ और सिर्फ झूठ, बिल्कुल झूठ ऐसा देखने को मिला। कहीं से भी कोई आश्वासन के सिवाय और कुछ भी नहीं मिलने वाला है। कल पेपर के अखबार के माध्यम से ऐसी सूचनाएं मिली कि झारखंड के पारा शिक्षकों का मानदेय भी वृद्धि किया जाएगा। ये क्या मानदेय वृद्धि किया जाएगा जब आपने 29 तारीख को घोषणा करने वाले हैं कि हम वेतनमान दे देंगे, उससे पहले सारी प्रक्रियाएं अपना ली जाएगी, कैबिनेट तक से पास कर लिया जाएगा, तो वेतन रूपी घोटी पारा शिक्षकों को मानदेय बढ़ोतरी की रूपी घोटी पिलाने का क्या आवश्यकता है? ये क्या है? आपने सोशल मीडिया के माध्यम से, पेपर के माध्यम से आम पब्लिक तक पारा शिक्षकों के बारे में कितनी बड़ी बड़ी बातें कह डाली। अब पारा शिक्षकों की वेतन दुगने हो जाएंगे, उन्हें तीस हजार रुपये मिलेंगे, वो सहायक अध्यापक कहलाएंगे। और अब पुनः एक छोटी सी रकम हजार दो हजार रुपया बढ़ाकर क्या तोहफा देने वाले हैं झारखंड के पारा शिक्षकों को। ये तो विडंबना रही है झारखंड के पारा शिक्षकों की कि कोई भी सरकार आए, सरकार बदलते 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 इनकी जीवन गुजरते चले गए। बहुत आस लगी थी ये टाइगर पर, पर ये टाइगर भी पता नहीं क्या करने वाले हैं। यहाँ तक बैठक में ये बहुत बड़ी बड़ी बातें कहते हैं, एक भी पारा शिक्षकों के साथ अन्याय नहीं होगा, पर सिर्फ अन्याय ही दिखलाई दे रहा है। रोज प्रतिदिन पारा शिक्षकों के मृत्यु हो रही है। अब बात करते हैं कि आंदोलन की रुख तो पुनः एक बार पारा शिक्षक अपनाएंगे ही, इसमें कोई दुमत नहीं है।
थोड़ी सी यहाँ पर <clears throat> ध्यान देने की आवश्यकता है कि कई जगहों से इस प्रकार की बातें आ रही है कि पारा शिक्षकों को हड़ताल करना चाहिए। तो इस पर थोड़ा विश्लेषण कर लेते हैं कि कहाँ तक हड़ताल उचित होगा और कहाँ तक अनुचित होगा। इस पर अगर देखा जाए तो झारखंड के पाँचवीं कक्षा तक के विद्यालय पूरी तरह से बंद हैं। टोला मोहल्ला की क्लासें चलाई जा रही है, उससे कितने छात्र लाभान्वित हो रहे हैं, कितने नहीं हो रहे हैं, झारखंड के पारा शिक्षकों से शिक्षकों से छिपा हुआ नहीं है। रह गई बात सिक्स टू एट की, जहां पर विद्यालय का संचालन किया जा रहा है, तो जब विद्यालय बंद हैं तो इस स्थिति में चैनल के माध्यम से आप लोगों को बताना चाहूँगा कि हड़ताल कहीं से भी अभी न्यायोचित नहीं है। रह गई बात झारखंड के सत्तर प्रतिशत पारा शिक्षक सिर्फ और सिर्फ पारा शिक्षकों के जो मिलने वाले मानदेय हैं उसी पर आधारित हैं, और इस तुच्छ मानदेय में जो उनको खैर इस सरकार में प्रति माह मानदेय मिलते चला जा रहा है, तो उस मानदेय में भी अगर आफत आ जाए तो बहुत बड़ी विकट समस्या हो जाती है झारखंड के पारा शिक्षकों के साथ। वर्तमान परिस्थितियाँ हड़ताल की नहीं है क्योंकि विद्यालय बंद हैं। आपने देखा होगा कि पिछले वर्ष एक एक दिनों का धरना प्रदर्शन लगातार सभी प्रमंडलों से पाँच दिन का कार्यक्रम चला था, जिसमें एक एक दिन सभी पारा शिक्षक उपस्थित हुए थे रांची के धरती पर, और उन्होंने उन्होंने एक धरना दिया था। एक दिन के धरना के भी पैसे काट लिए गए थे। अब हड़ताल करने से किसी भी प्रकार के प्रभाव झारखंड सरकार पर नहीं पड़ने वाली है फिलहाल, इसलिए हड़ताल की जो ख्यालात हैं उससे बढ़ चढ़कर कहीं योजनाएं बनाई जाए, इस प्रकार की रणनीतियां अपनाई जाए कि जोरदार तरीके हो जिससे विधायक और यहाँ तक कि आपके जो मंत्री हैं उनके आवासों का घेराव किया जाए, चरणबद्ध तरीके से आंदोलन किया जाए, विधायकों के आवास पर धरना, यहाँ ये मंत्रियों के पास धरना, शिक्षा मंत्री के पास धरना, उसके बाद मुख्यमंत्री के का घेराव, इस प्रकार की अगर रणनीतियाँ बनाई जाए तो कहीं न कहीं सार्थक पहल है। पर हड़ताल की जो बातें कहीं कहीं से देखने को मिल रही है वो न्यायोचित नहीं होगा कहीं, क्योंकि झारखंड के सत्तर प्रतिशत पारा शिक्षक मात्र मानदेय पर अपना जीवन निर्वहन कर रहे हैं और वैसी स्थिति में तीस प्रतिशत शिक्षक ही हैं जो कुछ दूसरे रोजगार अपनाए हुए हैं। हालांकि अपनाना भी आवश्यक है क्योंकि झारखंड के पारा शिक्षकों की छवि बिल्कुल बहुत ही ख़राब है, बहुत स्थिति बदतर है। तो वो जो रोजगार अपनाए हुए हैं बिल्कुल अच्छा करते हैं, पर हड़ताल की घोषणा कहीं ना कहीं न्यायोचित नहीं होगी। हालांकि झारखंड के ये जो पदाधिकारी हैं संघ के नेतृत्वकर्ता हैं उन लोगों के माध्यम से कोई भी पहल ऐसी नहीं देखने को मिली है। हालांकि 29 तारीख को जो घोषणा की बातें हुई है उसमें कहीं न कहीं संघ के पदाधिकारियों के मन में भी कुछ अजीबोगरीब ख्यालात आ रहे हैं। परिस्थितियां विकट है तो आंदोलन की रणनीति तो अपनानी ही पड़ेगी, पर झारखंड के सरकार जो भी करे इन तमाम पारा शिक्षकों को बहुत ही मुश्किल की घड़ी का सामना कर रही है। न्यायोचित निर्णय सरकार को लेना चाहिए ताकि एक झारखंड के निवासी हैं, मूल निवासी हैं, उनके साथ न्यायोचित व्यवहार करे झारखंड सरकार और इन्हें जो तारीख पे तारीख दिया जा रहा है इनके साथ सार्थक पहल करके इन इन्हें वेतनमान देकर इस समस्या को हमेशा के लिए समाप्त कर देना चाहिए। आगे देखते हैं जो अगला क्या निर्णय होता है, अगले वीडियो में आपको बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।